जैपुर के अंदर हमारे नम न्यूक्त प्रदेश सद्यक जी का पत्वार गहन काहिर किरमें इसलिए लगना चाहिए जोड से बोलिए भारत माता की भारत माता की आज के इस काहिर किरम में जिनका की आज प्रदेश अद्यक्स के रूप में पद्वार गिरेन का कारिकरम है एक छोटे से कारिकरता के रूप में जिनोंने अपना कारिकरारम गिया आज हम देश के सबसे बड़े प्रदेश का वो नेतरुत कर रहे हैं ऐसे जमानी हैं हमारे नम न्यूक्त प्रदेश अद्यक्स मदन राठोड़ जी जिनके नेतरुत में बिदान सभा के चुनाब और लोग सभा के चुनाब लड़ा और इतने बड़े प्रदेश में जो कायर करता हूंने जिस मेहनत के साथ राजिस्तान में भार्देश जन्ता पार्टी की सरकार बनाने का काम जिनके नेतरुत में किया ऐसे सम्मानिये निवर्तमान प्रदेश सद्यक सीपी जोसी जी हमारे बीच में अभी आप उनको सुन रहे थे लगातार दो बार मुक मंत्री रहने का और आज हमारे प्रदेश राष्टिय उपात्यक्ष के रूप में हमारा नेतरुत कर रही है ऐसी मानिय बसंद्र राजे जी हमारी प्रदेश की सह प्रवारी जो लगातार कारिक्रमों को आगे बढ़ाने का काम करती है कारिकरताओं को मार्ग दरसंदेने का काम करती है सीपजय राट कर जी हमारी डिप्टी सीएम स्रीमती दिया कुमारी जी प्रेमचंद बहरबा जी हमारे केंद्र में किर्सी मंत्री भागिरत चोधरी जी और हमारी पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष जिन्होंने प्रदेश के अध्यक्ष के रूप में काम किया ऐसे अरण्ट चोत्रवेजी जी असोग परनामी जी सतीस पूनिया जी और जिन्होंने लंबे समय तक बिदान सबा के अंदर लगातार साथ बार रहने का काम किया है और हमारे प्रतवक्ष के नेता के रूप में काम किया है ऐसे सम्मानी राइंदरा ठोड़ जी केंद्रिय मंत्री हमारे राज़ बर्दन राठोड जी हमारी राश्टिय मंत्री हलका गुड़जर जी राज़ इंद्र गहलो जी पूर्मंद्री केलाज चौधरी चुन्निलाल गरासिया जी, हमारे राजसवा के सांसद नारान बंजारिया जी, पार्टी के बरिशनेता प्रभुलाल सेनी जी, सियार चौधरी साप, सरदार हजय पाल जी, प्रदेश के उपाचेक मुगेता जी, जोती मिर्जा जी, दामोदर अगरबाल जी, मोतिलाल मीना जी, जीतिंद्र गोटबाल जी, सिर्वन बगडी जी, ओम प्रकाज बढ़ाना जी, नार सिंग जोधा जी, और स्रीमती संतोस हैलाबद जी, और मेरे सामने बैटे हमारे मंत्री मंडल के सभी साथी गंड, हमारे सांसत गंड, बिदायक गंड, और मंज पर बिराजे, जिनका आशिरवाद हमें सदा मिलता है, ऐसे हमें, हमारे सभी सादू संत, उनके तरणों में नमन करता हूं, बंदन करता हूं, प्रणाम करता हूं, और राजस्थान के कोने कोने से आए, वो कार करता है, जिनसे मन में जो भाव और उत्सा होता है, ज इस बिचार और संसकार को ले करके चलने वाले गाओ गाओ धाड़ी धाड़ी से आने वाले मेरे मोतियों से भेंगे मेरे कार करता बंदूओ भाई और बहनों। आप सभी का मैं यहां आने पार अब नंदन करता हूँ बंदन करता हूँ आप सभी को नमन करता हूँ मित्रो आज का हमारा ये कारिक्रम माननी हमारे प्रदेश के नमन्युक्त प्रदेश अद्यक्स मदन राठोट जी का कारिक्रम है और इस कारिक्रम में मुझे पता है जिस तरह का मैं द्रस से देख रहा हूँ जिस तरह का मैं पीछे तक कारिकरताओं को देख रहा हूँ क्योंकि आप कारिकरताओं के मन में जिस भाव और उत्सा के साथ आप मदंजी का स्वागत करने के लिए अब नंदन करने के लिए आप आए हैं मैं आप से इतना ही किया चाहता हूँ आप गाउगाऊ ढाणी ढाणी से आज क्या इस कारिक्रम में आए हैं मुझे ये भी पता है क्योंकि आपके साथ लंबे समय काम करने का मौका मिला है मैं एक-एक मंडल के कायर करता एक-एक जिले के कायर करता मोडचों के कायर करता हूँ को मैं अच्छी तरह से जानता हूँ और आप जो मन में ठान लेता है जो पूरा करके दिखाते हैं ऐसे हमारे कायर करता मैं आज के मुँखे पर आप से इतना ही निवेदन करना चाहता हूँ मित्रो आज देश में जिस तरह से 2014 के पहले का बातापन देश के अंदर था आपने देखा होगा आई दिन भरष्टा चार होता था आई दिन नातंक बाद नकसल बाद जिस तरह की इस्तिती देश के अंदर पैदा थी लेकिन 2014 के बाद देश के यह सोची प्रदान मंद्री नरेंद्र मोदी जी के नेतरत में आपने जो परबरतन देखा है चाहे हमारे गरीब कल्यान की ओजनाए हो चाहे हमारे विकास की ओजनाए हो चाहे आतंकबाद नकसल बाद का खत्मा हो चाहे दुनिया में बढ़ता हुआ भारत का गौरब हो अगर यह हुआ है तो आप जैसे कार करताओं की बदोलत हुआ है और राजिस्थान में सरकार बनिये और देश के अंदर तीसरी बार भारती जन्ता पार्टी और अंडिये की सरकार बनिये वो आप जैसे कार करताओं की बदोलत बनिये मैं आप सभी का बहुत बहुत अबननन और बननन करता हूँ पेतरो हमने कहा था हमने कहा था तुनाब से पहले कि आप लोगों के साथ लगातार यात्राएं होई थी आपने हमारी वो यात्रा भी देखी होगी जिसमें गाउं गाउं ढाणी ढाणी हमारे सबी कायर करता गए थे वो कायर करता गाउं गाउं ढाणी ढाणी रत के साथ गए थे आपने जो उस में समख़चा के लिए जो पेटी में पेट गा थी उस पेटी में जो आपने समख़चा डॉली थी वो प्रदेस के अंदर आई थी हमारे सबी बadors्ट ज्यताओं ने उन समख़चा को भी देखा था मैं आप से इतना ही कहना चाहता हूँ हमारी सरकार को लगबग साथ महीने हुए हैं लेकिन साथ महीने में आपने देखा होगा कांग्रेस के लोग जिस तरह से कहते थे और हमने जिस तरह से सड़क पर मानिय सतीजी के नेतरत में और मानिय सीपी जी के नेतरत में जिस तरह से सड़कों पर आंदोलन किया था आपने देखा होगा आप ही वो कायर करता है ज하는데 कांग्रेस को जबाव देने का काम किया उनकी नीपियों का बिरोध किया उनके बुरस्त चार को बिरोध किया और युवाओं के जो सबने कुछलने का काम किया उसका भी बिरोद आप जैसे सबी कायरकार्टाओं ने किया मैं आप से इतना गेना चाहता हूँ हमने जिस तरह से भाइदा किया हमने जन्दा के बीच में जिस संकलपत्र को लेकर के हम गए थे हमने वो एक एक संकलपत्र पूरा करने का काम प्रारम किया है और आप ने देखा है कि हमने हमारे साथ मीने के कारिकाल में पेतालीस परसेंट से जादा उन संकल पत्रों को पूरा करने का काम हमने किया है मैं आज आप से इतनी लिए कहना चाहता हूँ आप सब लोगों गाओ ढाड़ी से इतनी बड़ी संक्या में आप आए है आप से मैं इतना ही निवेदन करना चाहता हूँ मेरे भाई और वेनो आपने हमारा पहला बज़ट देखा होगा हमने जो बाइदे किये थे और हमारे जन बिजनियों जो ने जो हमसे कहा था वो हमने आप के बीच में करके दिखाया है हमने वो आम जन की समझ्या जिन से आम जन द्रस्त था पांच साल आप ने जो संगर्ज किया था उस संगर्ज की अबादत के कारण हम कह सकते हैं कि आज पांच साल में जो अबादत आपने लिखी थी उसका परणाम दीरे दीरे आपको मिल रहा है मैं यही कहना चाहता हूँ आज हमने जो बज़र दिया है हमने जो गोसनाए की है वो एक एक आपके सामने है हमने कहा था कि युवाओं के साथ धोगा देने वाली उस सरकार को हम किसी भी तरह से उन पेपर लीग बालों को नहीं बखसेंगे हमारे पंदर दिसम्मर को सरकार गठनोई हुआ था और सोले दिसम्मर को हमने एसाइटी कटित करने का काम किया और आज एक सो पंदरे से जादा लोग जेल के अंदर है और आने वाली इस्चिती अभी आपने देखा होगा बिदान सवा के अंदर हमारे पिर्टबक्ष के नेता ने कहा था मचली तो पकड़ ली अभी मगर मच बाकी है मैंने कही चंता मत करिये वो मगर मच मी जल्दी आने वाले है यह मैं आप लोगों को बिस्वाज दिलाना चाहता हूँ अभी कई महत बुर्णे ने भी होने वाले है तो आपके सामने आने वाले हैं क्योंकि जन्ता के बीच में हमारा कायर करता जाता है या हमारे जन्पृत्नी दी जाते हैं हम आपको भी स्वाज दिलाते हैं हमारी सरकार हमारा चाहे मंडल का कायर करता हो चाहे हमारे जिले का कायर करता हो मोड़चों का कायर करता हो जन्ता के बीच में जिस अच्छे काम को ले करके गया है अगर जन्ता में कह करके आया है तो सामने हमारे जन्पितनीदी भी बेटें और आप हमारे सभी पदातकारी भी बेटें आप जो कह करके आये हैं उस काम को हमारी सरकार पूरा करेगी पूरा करेगी यह हम आपको भी स्वाश दिलाते हैं मैं तुरा मैं आप से इसलिए कहना चाहता हूँ कि हमारी सरकार ने बजट के अंदर जिस तरह की सभी बिदान सभा छेत्रों में जो काम किया है हमने वो काम किये हैं जो 10 साल और 15 साल से नहीं थे और कांग्रेस की सरकार ने उन कामों को नहीं किया चैया हमारी ERCP की योजना है जल्दी उसका सिलान्यास होने वाला है या हमारा यमनाजल समझाता हो या बिजली के छेत्र में हमारे 2,25,000 करोड रुपे का हमारा समझाता हो वो भी हमारे जल्दी काम प्रारम होने वाला है आप से हमने जो बाइदे किये हैं उन बाइदों को भी बूड़ा करेंगे आपने कहा था आप कह रहे थे के युबाओं की भर्दी कैसे होगी मैं आपको भिस्वाज दिलाना चाहता हूँ आज के आपके माद्दम से ये भी कहना चाहता हूँ जन युबाओं ने सपने दे के थे कांगरेस ने उस सपनों को चकना चूर करने का काम किया मैं आपको भिस्वाज दिलाता हूँ कांग्रेस के लोग कह रहे थे आप एक लाग क्युवाओं की बढ़ती एक साल में कैसे कर देंगे अरे आप देखते जाएए ये तो एक साल में एक लाग है हमने पांच साल में चार लाग नोगरियों के लिए कहा है हम आज भी आप से विश्वास के साथ कहना चाहते है जो हमारी सरकार ने कहा है उसको हम पूरा करेंगे मेत्रों में आपको इतना ही निवेदन करना चाहता हूँ आप लोग गाओं गाओं ढाणी ढाणी से आथ आपको एक एक कारकरता के बारे में आप जानते है हमारी केंदर सरकार की योजनाए हो या राज सरकार की योजनाए हो उनको धरातल पर ले जाने का काम आप सभी को करना है हमारे कारकरता को दायत भी बनता है आप सभी ने देखा है क्योंकि आप जो मंच पर बराजमान हमारे जो नेटागड है वो इसी कड़ी में से निकल कर गया है आप अगर देख लोगे दामोदर्दी से लेकर की है यहां तक बूरे सबी जो बेटे हैं एक एक कार करता के बारे में आप जानते हो आप पैचानते हो के इनों ने कितनी मेहनत के साथ काम किया है मैं आप से भी यही कहना चाहता हूँ और बार बार में कहता हूँ इस बात को कि यह भारत ये जनता पार्टी है और इस भारत ये जनता पार्टी में एक सिर्फ कायर करता और काम करने वाले कायर करता की पैचान होती है यह आप विश्वास मानिये ये दूसरी पार्टी कोई नहीं है और वो मैं इसलिए भी कहना चाहता हूँ कि भारत ये जनता पार्टी कायर करता हूँ की पार्टी है और ये वो पार्टी है आजाजी के बाद आट-दस लोगों ने और उन आट-दस लोगा राष्ट बाद ये लोगों ने का गौराव आप जैसे हजारों कायर करता लाकों कायर करताओं की बदोलत बना है आप ने देखा होगा हमारी इस काम के लिए कितनी पीडियां भुग गई जिन लोगों ने घर भार कुछ नहीं बसाया वो लोग कितने थे नीमगीड के अंदर वो लोग थे जिनों ने इस पार स्वर्गिया रिशंकर जी भावडा स्वर्गिया वमरलाल जी सर्मा स्वर्गिया ललित चत्रुबेदी जी ललित किसोर चत्रुबेदी जी स्वर्गिया रामदाज जी अक्रवाल स्वर्गिया रगवीड सिंग जी कौसल साफ और हमारे महा महीम राजपाल सम्मानिय गुला का जी मातोर अरुन जी चत्रुबेदी असोग जी परनामी मदनलाल स्वर्गे मदनलाल जी सेनी सती जी पूनिया सीपी जोशी जी और अब ये भागडोर सोले में अध्यक्ष के रूप में हमारे मदन राटोर जी समाल रहे हैं एक बार आप से कहना चाहता हूं जोड़दार त जिला अध्यक्ष के रूप में कभी मंदनल अध्यक्ष के रूप में कभी प्रदेश अध्यक्ष के रूप में तो कभी प्रदेश के और जिले के मंदनल के पदातकारी के रूप में कभी मोर्चों के पदातकारियों के रूप में और ये बदलती है और ये बदलने का किरम ह मैं आप सभी से यही कहना चाहता हूं आज मनन्जी राठोर के नेतरत में हमारी पार्टी आगे बड़े सरकार की योधनाओं को हम नीचे तक पहुचाएं हम एक प्रदेश के नागरे घोने का भी कर्टब हमें निवाना है मैं आप सभी से निवेदन करना चाहता हूं क्योंकि यह हमारी वो पार्टी है जो हम समर पड़ भाव से काम करने वाले लोग है इसलिए मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि हम एक नागरे घोने का कर्तब भी निवाएं हमारे पड़ोस में हमारे गाओं में हमारी धाड़ी में कोई भी ब्यक्ति ऐसा हो जिसे आवश सकता हो सरकार की योजनाओं की जिसे आवश सकता हो क्योंकि पंड़ दीन द्यालोपाज जी ने कहा है कि अंतिम छोर पर जो ब्यक्ति खड़ा है उसको लाव दे करके हमें आगे लाना है मैं आप सभी से एक कायर करता होने के नाते मैं इतना ही निवेदन करना चाहता हूँ कि उस ब्यक्ति को सरकार की योजनाओं को लाव पोचे हमारी केंडर की सरकार हमारी राजी की सरकार दोनों सरकार की योजनाएं जितनी हैं उन योजनाओं का लाप हमारे एक एक उस ब्यक्ति को मिले हमारे भाई को मिले हमारे उस गरी ब्यक्ति को मिले जिसको आवच सकता है उसको मिले इसकी हमें ठीक प्रकार से योजना बनानी है मैं इतना ही केना चाहता हूँ कि अगर उस ब्यक्ति के घर तक हम जाएंगे उसकी दुआएं भी हम लेंगे कई लोग हमारे ऐसे होते हैं जो करने को नहीं होता है उसकी आहां भड़ते हैं लेकिन जो हम दे सकते हैं उसे दे नहीं पाते हैं मैं आप से इतना ही केना चाहता हूँ, हम एक नागरिक होने के नाते, एक ऐसी पार्टी के कार करता होने के नाते, हम उन सभी से जुड़ने का काम हमें करना है, क्योंकि पार्टी हमारी, हमारी एक राजनीती के अलावा, हम सामाजिक सरोकार के काम भी हमारी पार्टी करती है, स्वक्षता का काम अपने हाथ मिलिया और लाल के लिए से स्वक्षता का काम प्रारम किया और आज पूरे देश के अंदर स्वक्षता का काम हो रहा है यहीं नहीं ऐसा लगा देश के अंदर कि महला और पुरुसी के अंदर लिंगन पास में बहुत बड़ी कमी आई है तो उन् जो थोड़ी ज़्यादा थी वो कितनी कम हो गई है और अभी आपने देखा होगा देश के यह सोची प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आभान किया है कि एक पेड मा के नाम लगाना है और आप देख रहे हैं जिस तरह से पर्याबन की द्रश्टी को देखते हुए एक पेड मा के नाम लगाना है साथ अगस्त को हर्याली तीज है साथ अगस्त को हर्याली तीज है हर्याल और राजिस्तान हम मना रहे हैं मैं आप से इतना ही कहना चाहता हूँ राजिस्तान के हर दिले में कारिक्रमे हैं हमारे डिपार्टमेंटों के माद्यम से बन विवाग के म माध्यम से गिरामिड विकास के माध्यम से और हमारे सभी विवागों के माध्यम से हम सबा करोड से उपर पोड़ा लगाने का काम साथ अगस्त को हर्याल राजिस्तान के माध्यम से करने वाले हैं आप सभी से में निवेदन करना चाहता हूं कि जिस छेत्र में हैं हमारे सभी म निवेदन करना चाहता हूं कि राजिस्तान में बैशे भी आवेशक्ता है क्योंकि हमारा राजिस्तान में रेगिस्तान का एरिया जादा है आप सभी समय इतना ही निवेदन करना चाहता हूं हम भी उस अभियान में एक-एक कायर करता सभी कायर करता हूं को साथ लेकर चले और राजस्थान को पर्यावरण की इस्टिती को देखते हुए हर्याले राजस्थान के देन साथ अगस्त को हम जादा से जादा पेड़ लगाने का काम करें अंत में मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि आप इतनी बड़ी संख्या में क्योंकि मुझे यहां से चोमू आउस्थोरा दीक राये वहां तक इतनी बड़ी संख्या है आप राजिस्तान के गाउं गाउं डाड़ी अर धिले हर भंडल से कार करता है आपके राजदानिय में पदारने पर आप सभी का स्वागत नमनंदन करने के साथ साथ आप सभी को मैं बहुत बहुत धन्वात और साधु बात देना चाहता हूं और यही अंत में निवेदन करना चाहता हूँ हम सब एक बिचार के लिए एक संसकार के लिए लड़ रहे हैं देश की प्रदेश की जन्ता किसी भी राज किसी भी राजने तिक दल पर विश्वास नहीं करती है अगर उसके मन में अगर कोई बात है तो बो यह है कि अगर इत राजिस्थान का और देश का अगर कोई भला कर सकता है तो बो भारत ये जन्ता पार्टी का काईर करता भला कर सकता है इसलिए उनके अंदर ये विश्वास है हमें वो विश्वास भी बनाना है और आम जन्त के बीच हमारी सम्मेदनाइभी रहे हर काम में हम उनके पास जाए हर काम में हम उनका सहयोग करें हम इसलिए नहीं हम व्यवस्ता परबरतन की बात करते हैं हम उनको उस मिलकर के हम उस व्यवस्ता परबरतन का भी काम करना है और हमारे राजिस्तान को विक्सित राजिस्तान भी बनाना ह यह मैं आप के बीच में निवेदन करना चाहता हूँ मान्य मोदी जी देश के प्रदान मंत्री जी का यह आवान है कि बिक्सित भारत और बिक्सित राजिस्तान बनाने का जो सपना है उसको पूरा करेंगे इसी आसा और विश्वास के साथ पुने आप सभी को इतनी बड़ी संक्या में आए आप सभी का बहुत बहुत धनवाद मंच पर बराजमान सभी अमारे बरिष्टनों का बहुत बहुत धनवाद आप सभी पदारे पुने धनवाद जै हिंद जै भारत जै राजिस्ता बहुत बहुत धन्यवाद मानिय मक्यमंद्री जी जिन्होंने प्रदेश में नए अयाम तो खड़े किये ही और साथ में एक बहुत बड़ा उधारण भी बने कि एक भारतिय जनता पार्टी का कारेकरता जब सरकार में आता है तो अपने सो प्रतिशत वादे पूरे करने के लिए किस तरह काम करता है ऐसे उधारण